जिस इंसान ने महज 11 साल की उम्र में share market में निवेश करने की शुरुआत की और आगे चल के दुनिया के सबसे सफल निवेशक बने, जो इंसान अमेरिका के नेब्रास्का में ओमाहा शहर में जन्मे, जिनको Midas of Omaha, sage of Omaha, wizard of Omaha, oracle of Omaha भी कहते हैं, वो इंसान है greatest investor Warren Edward Buffett. जब Warren Buffett को पूछा गया इतनी कम उम्र में अपने share market में निवेश करने की शुरुआत कैसे की, तो वो कहते हैं देर हो गई, शुरुआत तो इसके पहले ही हो जानी चाहिए थी। तो बिना देरी किए अगर आप भी share market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, भारत के लीडिंग ब्रोकर के साथ खाता खोलना चाहते हैं, तो उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं, चाहे तो उसका फायदा जरूर उठाइए। अगर आप जानना चाहते हैं share market क्या है, ये काम कैसे करता है, अगर आप share market में बिल्कुल नए हैं तो हमारा जो एप्लीकेशन है AryaaMoney, उसको भी डाउनलोड कीजिए, जिसकी लिंक हम कमेंट सेक्शन में वैसे ही डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। Warren Buffett के कंपनी का नाम है बर्कशायर हैथवे। बर्कशायर हैथवे के एनुअल मीटिंग के दौरान Warren Buffett और उनके पार्टनर चार्ली मुंगर मीटिंग में आए हुए लोगों के सवालों के जवाब देते हैं। Warren Buffett कोका कोला पीना पसंद करते हैं और उन्होंने इस कंपनी के शेयर में निवेश भी किया है। जब Warren Buffett ने अंडरवेयर बनाने वाली फ्रूट ऑफ द लूम इस कंपनी में निवेश किया तो एक मीटिंग के दौरान उनको और चार्ली मुंगर को एक सवाल पूछा गया। उनको पूछा गया, क्या आपने फ्रूट ऑफ द लूम की अंडरवेयर पहनी है? तो Warren Buffett ने जवाब दिया, बड़ी स्पष्टता से जवाब दिया, जी हां, मैंने फ्रूट ऑफ द लूम की ही अंडरवेयर पहनी है, लेकिन यह मैं नहीं जानता चार्ली अंडरवेयर पहनते हैं कि नहीं। तो चार्ली मुंगर ने कहा, मैं भी अंडरवेयर पहनता हूं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैंने नई अंडरवेयर नहीं ली है। तो वॉरेन ने फट से कहा, शायद चार्ली डिस्काउंट के लिए वेट कर रहे हैं। वैसे Warren Buffett कह चुके हैं, उनके गुरु सर बेंजामिन ग्राहम से उन्होंने सीखा है, price is what you pay and value is what you get. बात सॉक्स की हो या स्टॉक्स की हो, उन्हें अच्छी चीज खरीदना पसंद है जब वो डिस्काउंट पे मिले। मैं SEBI registered investment adviser, SEBI registered research analyst, professional trader, trainer, investor Bhushan Godbole आप सबका स्वागत करता हूं। आज के एपिसोड में हम ग्रेटेस्ट investor Warren Buffett, इनकी कहानी, इनकी केस स्टडी देखने वाले हैं। तो आज के एपिसोड को ध्यान से देखना। Warren Buffett के पिताजी हॉवर्ड होमन बफेट एक शेयर ब्रोकर थे और एक पॉलिटिशियन भी थे। Warren Buffett कहते हैं उनके जिंदगी के सबसे पहले शिक्षक उनके पिता थे। अब तक की जिंदगी से मिली सबसे अच्छी सलाह उनको उनके पिताजी ने दी है। उन्होंने उनको बताया, प्रतिष्ठा बनाने में 20 साल तक का समय लग सकता है, लेकिन उसको खोने में बस 20 मिनट का समय भी काफी है। अगर आप याद रखते हैं तो चीजों को अलग तरीके से करेंगे। Warren Buffett ने अपने पिता से सीखा, आपकी बाहरी स्कोर कार्ड में क्या है इससे ज्यादा महत्वपूर्ण है आपके आंतरिक स्कोर कार्ड में क्या है।
मतलब दूसरे लोग क्या करते हैं, क्या बोलते हैं, यह सोचने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सही काम करने पे ध्यान दें। Warren Buffett के लिए जिंदगी से मिला अब तक का सबसे अच्छा उपहार उनके पिताजी है। वैसे कह सकते हैं उनके पिताजी ने उन्हें किताबों और निवेश के प्रति उनके प्रेम से परिचित कराया। छोटी सी उम्र में जब Warren Buffett उनके पिता के साथ उनके ऑफिस में जाते तो वहां पे रखी किताबें उठाते और पढ़ने लगते। उनके ऑफिस के नजदीक और एक शेयर ब्रोकिंग का ऑफिस था, वहां पे भी वो जाते और छोटी सी उम्र में वहां पे ब्लैक बोर्ड पे शेयर्स के दाम अपडेट करने का काम भी बड़ी उत्साह से करते। 30 अगस्त 1930 ओमाहा में जन्मे Warren Buffett बचपन से ही संख्याओं और धन के संबंधित विषयों से प्रेरित थे। वैसे घर के हालात अच्छे थे, फिर भी 6 साल की उम्र में Warren Buffett ने च्युइंगम बेचने का काम किया और कारोबार की दुनिया में अपने नन्हे कदम आगे बढ़ाते हुए पुराने गोल बॉल बेचे, मूंगफली बेची, कोका कोला बेचा। इतना ही नहीं, घर घर में अखबार डालने तक का काम भी उन्होंने किया। बचपन से ही Warren Buffett बड़ी अकलमंदी के साथ कारोबार किया करते। मुनाफा कमाने के लिए अलग-अलग फ्लेवर्स के च्युइंगम अलग-अलग करके बेचना यह मुश्किल है समझते हुए च्युइंगम को पैक में ही बेचते। लेकिन कोका कोला का 6 बॉटल्स का पैक जो 25 सेंट में मिलता था, उस पैक में से बॉटल्स को अलग करते, एक बॉटल 5 सेंट को बेचते और 6 बॉटल बेच के 5 सेंट का प्रॉफिट कमाते। बचपन में बहुत सारी अपार्टमेंट्स में वॉरेन अखबार डालने का काम किया करते थे, जिससे उनकी काफी अच्छी कमाई भी होती थी। मंथ एंड तक कुछ लोग फ्लैट छोड़ सकते थे और यहां पे न्यूज़पेपर का पेमेंट डूबने का वॉरेन के लिए रिस्क भी था। इस रिस्क को पहचानते हुए वॉरेन अपार्टमेंट की देखभाल करने वाले जो लोग होते हैं उनसे काफी अच्छी दोस्ती कर लेते थे। अगर अपार्टमेंट में कोई फ्लैट छोड़ने वाला है तो उसके बारे में अपार्टमेंट की देखभाल करने वाले लोग वॉरेन को टाइम पे बता देते थे और जिसके कारण ऐसे फ्लैट छोड़ने वाले लोगों के यहाँ पे वॉरेन टाइम पे पहुंच जाते थे और अपना पेमेंट कलेक्ट किया करते थे। जो लोग अखबार बंद करना चाहते हैं उनको वो दूसरा अखबार ऑफर करते, जो अखबार ले रहे हैं उनको मैगजीन ऑफर करते। अपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स को प्रोडक्ट क्रॉस सेलिंग करना वो बखूबी जानते थे। आपको ये जान के आश्चर्य होगा, 14 साल की उम्र में उन्होंने अपना पहला टैक्स रिटर्न भरा। 15 साल के Warren Buffett ने 2000 डॉलर के समाचार पत्रों को वितरित कर दिया था। अब उसमें से 1200 डॉलर का निवेश उन्होंने 40 एकड़ के खेत में किया, जहां पे एक किसान के साथ प्रॉफिट शेयरिंग का सौदा भी उन्होंने कर लिया था। 1000 डॉलर कमाने के 1000 तरीके। इस किताब को जब उन्होंने पढ़ा तो उस किताब में उन्होंने अलग-अलग जगहों पे वेइंग मशीन लगाने से होने वाली कमाई के बारे में भी पढ़ा था। अब इससे इंस्पिरेशन लेते हुए उन्होंने उनके एक मित्र डॉन डैनली के साथ नाई के दुकान में एक पिन बॉल मशीन को बिठाया। नाई के दुकान में वेटिंग करने वाले लोग इस मशीन में पैसा डाल के खेल सकते थे। अब इस मशीन को, इस पुराने मशीन को Warren Buffett ने 25 डॉलर में खरीदा था, जिसकी मरम्मत उनके दोस्त ने की थी। अब इससे होने वाला मुनाफा नाई के साथ आधा आधा बांटने का उन्होंने फैसला किया था। पहले ही दिन उनको 4 डॉलर की कमाई हुई और एक सप्ताह में उनको 25 डॉलर मिले, जिससे उन्होंने एक और मशीन खरीदी।
एक और पुरानी मशीन खरीदी। पुरानी पिनबॉल मशीन जब भी खराब होती तो उनके दोस्त उसकी मरम्मत किया करते। अब इन पुराने मशीन्स को बदलने के बारे में ये दुकानदार जब इन दोनों से बात किया करते तो वो कहते, जी हां, हम इसके बारे में अपने बॉस से जरूर बातचीत करेंगे। अब बस बच्चे ही काम कर रहे हैं ऐसा ना लगे, इसलिए ये दोनों दुकानदारों को बताते, हम मिस्टर विल्सन की सिक्का संचलित मशीन कंपनी के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन यहां पे मिस्टर विल्सन महज एक कल्पना थी। हम मिस्टर विल्सन की सिक्का संचलित कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसा कहते हुए काफी दुकानदारों से मिले और इसी प्रकार से इस बिजनेस का विस्तार करते हुए इस बिजनेस से उन्होंने काफी अच्छी कमाई की और आगे चल के इस बिजनेस को उन्होंने अच्छे मुनाफे के साथ भेज दिया। वॉरेन जब 10 साल के थे तो उनके पिताजी उन्हें न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज लेके गए थे। वैसे ये उनका जन्मदिन का तोहफा था। वॉरेन कहते हैं उन्होंने उनके पिताजी से कहा था, मैं न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज देखना चाहता हूं। उनके पिताजी ने उनका परिचय सिडनी वाइनबर्ग नामक एक व्यक्ति से कराया, जो उस वक्त गोल्डमैन सैक्स में वरिष्ठ सहभागी थे और उस वक्त के वॉल स्ट्रीट के सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति माने जाते थे, जिन्होंने फर्श से अर्श तक का सफर तय किया था। वाइनबर्ग के कार्यालय में वॉरेन दीवारों पर लगे फ्रेम किए गए चित्रों एवं दस्तावेजों को देख रहे थे। जब वहां से निकलने का समय आया तो वाइनबर्ग ने वॉरेन के कंधों पर हाथ रखते हुए मजाक में उनसे पूछा, तो उन्हें कौन से कंपनी के शेयर्स पसंद है? वॉरेन कहते हैं, वाइनबर्ग उस वक्त को, उस दिन को शायद भूल गए होंगे, लेकिन मैं उस दिन को सदा के लिए याद रखूंगा। 11 साल के उम्र में ही वॉरेन ने अपनी बहन डॉरिस के साथ मिलकर सिटी सर्विसेज नामक इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्ट किया। जैसे ही इन्वेस्ट किया, शेयर्स के दाम नीचे आ गए। अब इस गिरते हुए इन्वेस्टमेंट के बारे में उनकी बहन उनको याद दिलाती रही। आगे चल के जब इस कंपनी के शेयर के दाम में बढ़ोतरी आई तो छोटे से प्रॉफिट के साथ वॉरेन ने इस कंपनी के शेयर्स को बेच दिया, लेकिन जैसे ही बेचा, शेयर्स के दाम में बहुत बढ़ोतरी आई। अगर यहाँ पे वॉरेन पेशेंस रखते तो बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते थे। तो यहाँ पे छोटी सी उम्र में वॉरेन ने पेशेंस का बड़ा पाठ पढ़ा। 1000 के ऊपर 10% का ब्याज मिलता है तो एक साल में उसके 1100 होते हैं। 1100 के ऊपर फिर से 10% का ब्याज मिलता है तो अगले साल उसके 1210 होते हैं। इस प्रकार से 1000 के ऊपर सालाना 10% का ब्याज मिलता है तो 25 साल में उसके 10,834 हो जाते हैं। मतलब 1000 जैसी छोटी सी रकम पावर ऑफ कंपाउंडिंग से 25 साल में 10 गुना बढ़ जाती है। 11 साल के Warren Buffett इस पावर ऑफ कंपाउंडिंग को जानते थे, इसलिए 11 साल की उम्र में ही उन्होंने डिक्लेयर कर दिया था 35 साल तक वो मिलियनेयर बन जाएंगे, क्योंकि वो जानते थे पावर ऑफ कंपाउंडिंग से एक छोटी सी रकम भी अगर सही तरीके से इन्वेस्ट करते हैं और पेशेंस रखते हैं तो वो बहुत बड़ी रकम में तब्दील हो सकती है। अगर आप भी जानना चाहते हैं आज कितना निवेश करें तो भविष्य में उसका कितना हो सकता है, तो हमारे एप्लीकेशन में जो कैलकुलेटर्स दिए हैं उसका फायदा जरूर उठाइए। 1947 में Warren Buffett ने वुडरो विल्सन हाई स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरी की। लगभग 374 छात्रों में वॉरेन 16वें स्थान पर थे।
उनके हाई स्कूल के ईयर बुक ने उन्हें फ्यूचर स्टॉक ब्रोकर कहा। हाई स्कूल की पढ़ाई के बाद वॉरेन का मानना था वो जानते हैं उन्हें आगे क्या करना है और जीने के लिए वो पर्याप्त पैसे भी कमा रहे थे। अब उनके मुताबिक कॉलेज की पढ़ाई उनको बस धीमा कर सकती थी, लेकिन उनके पिताजी के कारण उन्होंने कॉलेज ज्वाइन कर लिया। अब कॉलेज में एक शिक्षक ऐसे थे जो बस किताबों में रटी हुई लाइन्स ही पढ़ाते। जब ये शिक्षक किताबों से रटी हुई लाइन्स को पढ़ाते तो वॉरेन उनको कहते, सर लाइन तो ठीक बताई आपने, लेकिन किताब में लाइन में जो कॉमा है वो नहीं बताया आपने। वैसे कॉलेज के दिनों में एक वर्ग ऐसा भी था जो उन्हें पसंद था, प्रोफेसर होकेनबेरीज इंडस्ट्री 101, जिसमें अलग-अलग उद्योग और व्यवसायों के बारे में विस्तृत चर्चा की जाती थी। अकाउंटिंग कोर्स के एक परीक्षा के दौरान लगभग 200 छात्र बैठे थे। अब परीक्षा के प्रश्न पत्रों को वितरित करना अभी समाप्त भी नहीं हुआ था, Warren Buffett खड़े हो गए और उन्होंने कहा, मेरा पेपर खत्म हो गया है, क्या मैं जा सकता हूं? ये देख के उनके मित्र आश्चर्य हो गए थे। वॉरेन ने उनके एक दोस्त से कहा, अब आगे की पढ़ाई वो हार्वर्ड से करने वाले हैं, तो वो अब उनको वही मिलेंगे, लेकिन आपकी उम्र कम है ये बताते हुए वहां पे उनको एडमिशन नहीं मिली। 19 साल के वॉरेन ने इन्वेस्टिंग के बारे में एक ऐसी किताब पढ़ी थी जिसके कारण इन्वेस्टिंग के प्रति उनकी पूरी सोच ही बदल गई। उस किताब का नाम है द इंटेलिजेंट investor. जब वॉरेन को पता चला द इंटेलिजेंट investor और सिक्योरिटी एनालिसिस जैसी बेहतरीन किताबें लिखने वाले लेखक सर बेंजामिन ग्राहम और डेविड डॉड कोलंबिया यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं, तो उन्होंने उनको एक खत लिखा जिसमें उन्होंने कहा, मुझे लगता था इतनी बढ़िया किताबें लिखने वाले लोग शायद गुजर चुके हैं, लेकिन मुझे अभी पता चला है आप लोग जिंदा है, तो आपके यहां पे अगर मुझे पढ़ने का मौका मिले तो ये मेरे लिए मेरा सौभाग्य होगा। आगे वॉरेन को कोलंबिया यूनिवर्सिटी में उनके गुरु सर बेंजामिन ग्राहम के साथ पढ़ने का मौका मिला। कॉलेज शुरू होने से पहले ही उन्होंने उनकी किताबें मानो जुबानी याद कर ली थी। जब उनकी क्लास चलती तो बेंजामिन के सवाल होते, वॉरेन के जवाब होते। उनकी क्लास अटेंड करने वाले उनके दोस्त कहते हैं वो क्लास मतलब बेंजामिन और वॉरेन की जुगलबंदी होती और जिसके वो प्रेक्षक बन जाते। 22 साल में बेंजामिन ग्राहम से ए प्लस ग्रेड मिलाने वाले Warren Buffett एकमात्र छात्र थे। Warren Buffett ने उनके गुरु सर बेंजामिन ग्राहम के कंपनी में नौकरी करने की इच्छा जताई, लेकिन उस वक्त जू लोगों की अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या को ध्यान में रखते हुए जू लोगों को नौकरी देने वाले बेंजामिन ग्राहम ने Warren Buffett को उनके कंपनी में नौकरी नहीं दी। इसके बाद वॉरेन उनके गांव ओमाहा में वापस लौटे। अब इसके आगे दुनिया के सबसे अमीर इंसान बनने का मुकाम वॉरेन ने हासिल कैसे किया, ये हम देखेंगे इस कहानी के अगले एपिसोड्स में। Warren Buffett कहते हैं, the more you learn the more you will earn. जितना ज्यादा सीखोगे उतनी ज्यादा कमाई कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं share market क्या है, ये काम कैसे करता है, भारत में लीडिंग ब्रोकर्स के साथ खाता खोलना चाहते हैं, तो जैसे बताया है हमारा एप्लीकेशन aryaamoney, उसको डाउनलोड जरूर कीजिए, जिसकी लिंक हम कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इस एपिसोड में इतना ही। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा है तो इसको लाइक जरूर कीजिए, कमेंट करके बताइए आज का एपिसोड आपको कैसा लगा। इस एपिसोड को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकॉन को हिट भी कीजिए ताकि नया वीडियो जब अपलोड हो तो नोटिफिकेशन टाइमली मिल पाए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। अगले एपिसोड तक हैप्पी ट्रेडिंग, हैप्पी इन्वेस्टिंग। धन्यवाद, थैंक यू।